भारत के सबसे ज्यादा जीने वाले इंसान। नंबर पांच, स्वामी शिवानंद, भारत के 125 साल के बुजुर्ग, जिन्हें अभी हाल ही में पद्मश्री अवार्ड दिया गया था। इनका नाम स्वामी शिवानंद है और उनका जन्म 8 अगस्त अठारह को हुआ था, जैसा कि आप उनके आधार कार्ड में देख सकते हैं। और ऐसा आधार कार्ड भी आपको शायद ही कभी देखने को मिले। न्यूज में आए तो लोगों ने पता करने की कोशिश की कि आखिर इनकी जीने का राज क्या है, जो कि अभी 125 साल के हैं और पूरी तरह से हेल्दी है। तब उन्होंने बताया कि उनके डेली रूटीन की वजह से जी रहे हैं और डेली एक से दो घंटे योग करते हैं। वह खाने में ज्यादा मसाले वगैरह भी नहीं खाते। नंबर चार, तपस्वी जी महाराज। इनका जन्म 1770 में हुआ था और मृत्यु 1856 में हुई थी। यह एक सौ छियासी सालों तक जीवित रहे थे। पटियाला के राजकुमार के रूप में जन्मे, जहां इनका जन्म हुआ वो किसी राजशाही महलों से कम नहीं था। इनके लंबे समय तक जीवित रहने का रहस्य है कि उन्होंने दशकों तक कठोर तपस्या की और अपनी जवानी वापस पाने के लिए प्राचीन वैदिक तकनीक का उपयोग करते हुए कायाकल्प उपचार का तीन बार इस्तेमाल किया। यह बहुत कठिन तपस्या होती है। कायाकल्प उपचार एक प्राचीन वैदिक तकनीक है जो शरीर को जवान और स्वस्थ रखने के लिए इस्तेमाल की जाती है। नंबर तीन, देवरहा बाबा। देवरहा बाबा इंडिया के उत्तर प्रदेश से थे। इनका जन्म 1740 में हुआ था और मृत्यु 1990 में हुई थी। यह कुल 250 सालों तक जीवित रहे थे और इन्होंने बहुत अलौकिक सिद्धियां प्राप्त करी थीं। कहा जाता है कि ये बाबा बहुत चमत्कारी थे। इनका आशीर्वाद लेने बहुत बड़े लोग आते थे। देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, राजीव गांधी से लेकर अटल बिहारी वाजपेयी भी आ चुके हैं। नंबर दो, महाष्टा मुरासी। यह शख्स पिछले एक सौ इक्यासी साल से जीवित है और जो अभी भी अपनी मौत का इंतजार कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश के वाराणसी के रहने वाले महाष्टा मुरासी अपने बारे में बताते हुए कहते हैं कि उन्हें लगता है कि मौत उनके घर का रास्ता भूल गई है। मुरासी अपने बारे में बताते हैं कि उनका जन्म 1835 में बेंगलुरु में हुआ था। 1903 में मुरासी बेंगलुरु से वाराणसी रहने के लिए आ गए, तब से आज तक वह वाराणसी में ही रह रहे हैं। नंबर एक, श्री शिव प्रभाकर एक ऐसे बाबा के बारे में बताने वाले हैं जो 200 या 300 साल नहीं बल्कि 723 साल तक जीवित रहे। हम बात कर रहे हैं श्री शिव प्रभाकर सिद्ध योगी जी की, जिनका जन्म बारह में अकावूर मारा में हुआ था और महज नौ वर्ष की आयु से ही उन्होंने गुफाओं में ध्यान लगाना शुरू कर दिया और इतनी सिद्धि हासिल कर ली कि वे लोगों के भविष्य से लेकर वह क्या सोच रहे हैं सब बता देते थे। और यहां तक कि कुछ लोगों का कहना है कि जब बाबा ध्यान लगाते थे तो वे हवा में उड़ने लगते थे। अपने 723 साल के जीवन काल में उन्होंने अपने शरीर रूप को सत्रह बार बदला था। उनके पास इतनी ज्यादा सिद्धियां थीं कि दक्षिण भारत के 18 सिद्ध योगी में गिने जाते थे। 6 अप्रैल 1986 को उन्होंने केरल के पहाड़ों में समाधि ले ली।